आप सभी को ऋचा का प्यार भरा नमस्कार। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ बैंगन के भरता की रेसिपी। तो इसके लिए मैं ले लूँगी टमाटर, प्याज और बैंगन। तो मैंने इन सबको ले लिया, अच्छे से धुल लिया है। अब मैं इन सबको कट कर लूँगी। तो इन सब चीज़ों को मैं कट कर ली हूँ छोटे छोटे पार्ट्स में। तो आप देख सकते हैं मैंने इन सबको छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया है। आप बैगन का छिलका उतार भी सकते हैं या रहने भी दे सकते हैं। अब मैं एक कुकर को गरम कर ली हूँ। अब मैं इसमें डालूँगी ऑयल। जब ऑयल गरम हो जाएगा अच्छी तरीके से तब मैं इसमें डाल दूँगी प्याज को। फिर प्याज को थोड़ा सा फ्राई करके उसके बाद मैं इसको इसमें डाल देती हूँ बैगन को और टमाटर को। तो अभी मैं प्याज को फ्राई कर ले रही हूँ। अब प्याज थोड़ी सी फ्राई हो गई है। तो अब इस स्टेज पे मैं फिर इसमें टमाटर डाल दूँगी इस और उसके बाद मैं इसमें टमाटर को अच्छी तरह से ऑयल में मिक्स कर लूँगी और फिर मैं इसमें डाल दूँगी बैगन। तो इन सब चीज़ों को डाल के मैं मीडियम हीट पे पका लेती हूँ। तो अब बैगन भी गया और इसी स्टेज पे मैं इसमें थोड़ा सा साल्ट ऐड करती हूँ। तो इस स्टेज पे मैं इस पर हाफ टी स्पून साल्ट ऐड कर देती हूँ और इन सारी चीज़ों को ऑयल में अच्छी तरह से मिक्स करके पहले के पाँच मिनट तक मीडियम हीट पे, उसके बाद लो हीट पे पकाती हूँ। और इसी स्टेज पे मैं इसमें डाल देती हूँ half teaspoon turmeric powder, half teaspoon chaat masala powder या आमचूर पाउडर डाल सकते हैं। मैंने इसमें आमचूर पाउडर डाला है और थोड़ा सा मैंने इसमें हाफ टी स्पून गरम मसाला डाला है। अब मैं इसको कुकर का ढक्कन लगा के इसे लो हीट पे पका लूँगी। तो अब एक सीटी आ गई थी, तो अब आप देख सकते हैं कोई भी सब्जी तली में लगी नहीं है क्योंकि टमाटर और प्याज भी पानी छोड़ते हैं और ये सब्जी अच्छी तरीके से पक भी गई हैं। अब मैं एक पैन को चढ़ा लूँगी और इसके पहले मैं अच्छी तरीके से इन सारी चीज़ों को मैश कर लूँगी। तो आप मैशर से इन सब चीज़ों को मैश कर लेंगे। उसके बाद मैंने पैन को चढ़ा दिया है। अब मैंने इसमें थोड़ा सा ऑयल डाल दिया है और मैंने इसमें हाफ टी स्पून हींग डाल दी है। जब हींग अच्छे से पक जाएगी तो इस स्टेज पे डाल देती हूँ मैं अदरक लहसुन को जो मैंने ग्रेट करके रखा था और इसी स्टेज पे मैंने हरी मिर्च को भी डाल दिया है। तो अब ये इन सब चीज़ों का भी कच्चापन निकल गया है। अब इस स्टेज पे मैं इसमें टमाटर और बैगन और प्याज जो मैंने इन चीज़ों को पकाया था उसे भी डाल दूँगी और अच्छी तरीके से मिक्स कर दूँगी। तो अब मैंने इन सब चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स कर दिया है। अब मैं थोड़ी देर के लिए कम से कम तीन मिनट तक मीडियम फ्लेम पे इसे पका लूँगी। और इस स्टेज पे मैं इसमें थोड़ा सा डाली हूँ मैगी मसाला मैजिक। इससे टेस्ट बहुत अच्छा इन्हांस होता है। अगर आप ये ना भी डालें तो भी टेस्ट अच्छा रहता है। इसके बाद मैंने इसे हरी धनिया से गार्निश कर दिया है और गैस को बंद कर दिया है। तो अब ये स्वादिष्ट बैगन का भरता बनके तैयार हो गया है, जो कि खाने में बहुत ही टेस्टी होता है।